जय हिंद किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है मेरे एक और वीडियो पे। उम्मीद करता हूँ आप सब सुरक्षित होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज मैं आपके लिए एक ऐसा गाड़ी लेकर आया हूँ जो कि उनचालीस एच श्रेणी की गाड़ी है और जिन किसान भाइयों को साइड गियर पसंद है, पावर स्टीयरिंग उस गाड़ी में चाहिए आपको, तो उस उस किसान भाइयों के लिए ये गाड़ी बिल्कुल बहुत ही अच्छा पसंद होने वाली है। तो धीरे धीरे मैं आपको गाड़ी के बारे में बताता हूँ, अंत तक वीडियो में बने रहें और देखें। और जिन किसान भाइयों को अच्छा लगे वीडियो वो ज़रूर से ज़रूर लाइक करें और चैनल का मेरे को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। तो चलिए किसान भाइयों शुरू करते हैं। तो बात करें इसके बम्पर की, आप देख सकते हैं बिल्कुल हैवी ड्यूटी बम्पर है, ये कंपनी फिटेड बम्पर आता है। तो मैं आपको इसका पता चल जाता है, देख सकते हैं आप। अगर वो खाली होता अंदर में तो आवाज़ आता गूंजने का किसान भाइयों, बिल्कुल उसमें माल भरा हुआ है, बिल्कुल हैवी ड्यूटी बम्पर है। तो सामने से आप देख सकते हैं किसान भाइयों, गाड़ी इस तरीके से दिखती है, ट्रैक्टर का आगे का लुक है। आप लाइट देख सकते हैं, बिल्कुल साइड से देख सकते हैं, साइड तक चला गया इसका। तो जिससे रात को अगर आप गाड़ी चलाएँगे तो आपको इस साइड का भी थोड़ा सा रोशनी आपको लाइट का जो फॉक्स है वो आपको दिखेगा, ये आप देख सकते हैं। और बात करें किसान भाइयों, इसको सुंदरता को बढ़ाने के लिए थोड़ा क्रोम फिनिशिंग भी दे दिया, आप देख सकते हैं ट्रैक्टर में। ये देख सकते हैं क्रोम फिनिशिंग दिया है, कितना अच्छा लग रहा है, ये देख सकते हैं आप। बहुत ही खूबसूरत लगती है गाड़ी। और तो देख सकते हैं आप यहाँ ऊपर पे बोनट के ऊपर में थोड़ा सा खूबसूरती बढ़ाने के लिए शार्क फिन दे रखा है। तो बात करें इसके एक्सल की किसान भाइयों, एक्सल भी बिल्कुल हैवी एक्सल है, आप देख सकते हैं। मैं नीचे से दिखाता हूँ एक बार कैसे, एक सेकेंड। ये आप देख सकते हैं एक्सल भी बहुत हैवी एक्सल दिया है, जिससे अगला चक्का उठेगा नहीं, जितना हो सके बहुत ही हैवी है, देख सकते हैं आप। और बिल्कुल ग्रे कलर में फिनिशिंग के साथ रेड और ग्रे कितना खूबसूरत लग रहा है, आप देख सकते हैं किसान भाइयों। बिल्कुल बम्पर भी कंपनी के ग्रे पूरा जो इंजन का कलर है, जो पेंट किया हुआ है वही पेंट से बम्पर भी कलर किया हुआ है, तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। तो किसान भाइयों बात करें इसकी ट्रैक्टर की टायर साइज़ की, ये आप देख सकते हैं। इसमें आपको पीछे आपको तेरह छः अट्ठाईस का टायर साइज आपको मिलता है। और बात करें इस गाड़ी के अगले टायर की, तो इसमें छः डबल जीरो सोलह का इसमें आपको फ्रंट टायर मिलता है। तो आप पीछे से देख सकते हैं किसान भाइयों इस गाड़ी का, आप हिच देख सकते हैं, हिच में कितना अच्छा इसमें आपको एडजस्टेबल दे रखा है। यहाँ भी जगह बचा हुआ है, देख सकते हैं आप, जिसको जहाँ आपको ठीक लगे वहाँ पे आप एडजस्टेबल कर सकते हैं इसको। ऊपर भी इस हिच को लगा सकते हैं, यहाँ भी लगा सकते हैं, नीचे भी लगा सकते हैं। कंपनी नीचे लगा के दिया है, ये भी कंपनी फिटेड हिच है, बहुत ही मजबूत है कंपनी किसान भाई, आप देख सकते हैं। 1500 किलो का लिफ्ट क्षमता है, आराम से 1500 किलो का कोई भी चीज़ आप हाइड्रोलिक में उठाना चाहें आप उठा सकते हैं। और ये देख सकते हैं आप, इसमें लाइट दिया गया है पीछे के लिए, रात को अगर आप जुताई कर रहे कुछ काम कर रहे तो नांगर वांगर के लिए खेती बाड़ी में दिखता नहीं, तो पीछे इतना अच्छा लाइट दे रखा देख सकते हैं आप, छोटा सा।
तो आपको तो पता है किसान भाइयों, ये गाड़ी है उनचालीस एचपी की गाड़ी। तो बात करें इसके पीटीओ पावर की तो मैं बोलता नहीं हूँ, मैं हमेशा आपको दिखाता हूँ जो आपको सरकार जो इस पर चिपका के देती है, देख सकते हैं आप। पैंतीस पॉइंट पाँच, साढ़े पैंतीस एच का इसमें आपका पीटीओ पावर है किसान भाइयों, आप देख सकते हैं। और भी बहुत चीज़ें इसमें अच्छी अच्छी चीज़ें दे रखी है उनचालीस एच पी श्रेणी की गाड़ी में। पावर स्टीयरिंग आपको मिलता है किसान भाई, आप देख सकते हैं। बिल्कुल ही ज़्यादा सिंगल डीजल फ़िल्टर मिलता है आपको। और सबसे ख़ास बात किसान भाइयों, आपको छः साल की अंडर वारंटी आपको इस इंजन पे आपको मिलेगी, ये आप देख सकते हैं। कंपनी इसमें चिपका के दी है sticker, Mahindra yuvo tech plus चार सौ पाँच डी आई. तो चलिए किसान भाइयों, मैं इसका बोनट खोल के आपको दिखाता हूँ। तो किसान भाइयों, बात करें इसके इंजन की, आप देख सकते हैं इस पर आपको डबल फ़िल्टर मिलता है, विद तीन सिलेंडर आपको गाड़ी मिलता है। और इस पर आपको डुअल फ़िल्टर मिलता है, इसमें हवा वो जो डस्ट घुसती है उसको साफ़ करने के लिए। इस यहाँ कूलिंग सिस्टम दे रखा देख सकते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं किसान भाइयों, बहुत बड़ा जगह है। और पंखा भी आप देख सकते हैं इसका काफ़ी बड़ा है, जिससे बहुत तेज़ घूमेगा। और यहाँ पे इतना जगह है ताकि हवा पर्याप्त मात्रा में इसमें जा सके। और आप देख सकते हैं अंदर से कितना सा जाली पारदर्शी लग रहा है। तो कहीं से भी आपका इंजन हीट ना हो, इसका कंपनी बहुत ध्यान रखा हुआ है। इसको खोलना भी बहुत आसान है किसान भाइयों। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे दिया, इसको आप दबाइए नीचे तो बोनट खुल जाएगा। और बंद करना है तो कुछ नहीं करना ज़्यादा, बंद करने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं जब खुलता है तो यहाँ पे ऑटोमेटिक लॉक हो जाता है, देख सकते हैं यहाँ पे। और जब बंद करना हो तो इसको अपने आप गिरा दीजिए, अपने आप ये लॉक हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं, ये लॉक हो गया किसान भाइयों। अब मैं उठाऊंगा तो ये उठेगा नहीं, ये आप देख सकते हैं। तो बात करें किसान भाइयों, यहाँ फुट रेस्ट के पास आप बिल्कुल बहुत बहुत ज़्यादा स्पेस है यहाँ पे, आप देख सकते हैं। सीट आपको एडजस्टेबल मिलती है। और आपको टोटल इसमें गाड़ी में आपको टेक प्लस में आपको पंद्रह गियर मिलता है किसान भाइयों। आप देख सकते हैं साइड में गियर दे रखा है, बिल्कुल आराम से जो भी किसान भाई इसमें चलाएगा बिल्कुल आराम से बैठ सकता है। और बात करें इसके गियर की, पंद्रह गियर दे रखा है किसान भाइयों, बारह आगे का, तीन पीछे का। रिवर्स गियर तीन है किसान भाइयों और फॉरवर्ड गियर आपका बारह है। तो अब बात करें किसान भाइयों, इस गाड़ी को किस तरीके के किसान को लेना चाहिए, जिनको काम किस तरीके का चाहिए, जिसको काम करना हो उसके लिए ये गाड़ी क्या-क्या काम कर सकता है। तो बात करें किसान भाइयों, ये पहले चीज़ तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ये गाड़ी है उनचालीस एच पी श्रेणी का गाड़ी है। इसमें आपको पैंतीस पॉइंट पैंतीस, पैंतीस पॉइंट पाँच, साढ़े पैंतीस एच पी का आपको इसमें पीटीओ पावर मिलता है। तो ज़रूरत पड़ने पे आपका साढ़े पाँच से छः फीट का रोटावेटर ये आराम से चलाएगी। पहला चीज़ ध्यान रखिएगा किसान भाइयों, रोटावेटर सात पंखे का मल्टी थ्रेसर भी आराम से चलाएगी किसान भाइयों। टायर भी देख सकते हैं आप इसमें एम आर एफ का इसमें टायर दिया गया है, आप देख सकते हैं अगला में।
और पिछला में आपको किसान भाइयों जेके टायर आपको मिलता है। तो किसान भाइयों, जिन किसान भाइयों को साइड गियर पसंद है, वो ये गाड़ी आँख बंद करके ले सकते हैं। महिंद्रा का भरोसा है आपको। Six year under warranty, service अंतराल इसमें साढ़े तीन सौ से चार सौ घंटे के बीच में आपको सर्विस कराना ये बहुत बड़ी हाईलाइट चीज़ है किसान भाइयों। जो किसान भाई समझते हैं, वो समझ सकते हैं। सौ से डेढ़ सौ किलो घंटा, सौ से डेढ़ सौ पर घंटा आपका पर कोई भी किसी भी दूसरे कंपनी की गाड़ी से ये गाड़ी आपका एक्स्ट्रा चलेगा, जिससे आपका कमाई भी ज़्यादा होगा, खर्चा कम मांगेगा। तो ये सब छोटी छोटी चीज़ें ध्यान रखने वाली रहती है किसान भाइयों। तो इसमें किसान भाइयों, आप नांगर चलाइए, आप रोटावेटर साढ़े पाँच फीट छः फीट भी चला सकते हैं। समतल पर अगर ज़मीन होगा तो वहाँ पे छः फीट भी आप चलाइए, इसमें परेशानी नहीं देगा गाड़ी। साढ़े पाँच फीट मैं रिकमेंड करूँगा, साढ़े पाँच फीट आप चलाइएगा। और इस पर आप देख सकते हैं उनचालीस एच की गाड़ी में भी अब महिंद्रा ये सब चीज़ें देने लगी, देख सकते हैं। ये क्या है किसान भाइयों, ये इसलिए दिया गया है ताकि भविष्य में अगर किसी किसान भाई को डोज़र चलाना हो, लोडर फिट इसमें करना हो, तो ये गाड़ी वो सब काम भी कर सकती है, छोटे पैमाने पे, बहुत बड़े पैमाने पे नहीं। लेकिन ये जेसीबी का काम कर सकती है किसान भाइयों, लोडर बना सकती है, क्रेन बना सकते हैं आप। तो ये किसान भाइयों, मैं बार बार हर वीडियो में बताता हूँ आपको, जो जो गाड़ी का जो है सोचने वाली बात है, बीस साल एडवांस गाड़ी है, आंख बंद करके ये गाड़ी आप ले जा सकते हैं। जिनको बजट कम है, जिनको साइड गियर में चाहिए, जिनको तीन सिलेंडर की गाड़ी चाहिए, तो आंख बंद करके ये गाड़ी आप ले जा सकते हैं। तो और भी कोई जानकारी चाहिए, अभी मैं शॉर्टकट में बता दूं किसान भाइयों, ये गाड़ी उनचालीस एच की है, पैंतीस पॉइंट पैंतीस पैंतीस पॉइंट पाँच एच का इसमें पीटो पावर मिलता है, पंद्रह गियर के साथ ये गाड़ी आता है किसान भाइयों। आप पावर स्टीयरिंग के साथ ये गाड़ी आता है, देख सकते हैं, पावर स्टीयरिंग दे रखा, सिंगल डीजल फिल्टर दे रखा, छः साल की अंडर वारंटी आपको दे रखा। तो बहुत जितना हो सके महिंद्रा कंपनी आपको देने की कोशिश करती है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये गाड़ी अच्छी लगी हो और मेरी वीडियो, मेरी जानकारी जो मैं देना चाहता हूँ किसान भाइयों आप तक पहुँचे, आपको थोड़ा बहुत जानकारी मिला हो। तो आज के लिए इतना ही किसान भाइयों, उम्मीद करता हूँ अच्छा लगा हो। और आप अगर अच्छा लगे मेरा वीडियो ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। तो धन्यवाद, जय हिंद।